हेलो दोस्तों, स्वागत है BHAKAT COMMUNICATION के एक और नए वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं, अगर आप झारखंड से हैं और अगर आपके पास ration card है और अगर आप चाहते हैं आपका जो ration card में किसी भी सदस्य का date of birth correction करना। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे ration card में जो सदस्य होते हैं उनका जो date of birth है दोस्तों वो मिसमैच हो चुका है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि किस प्रकार आप लोग ऑनलाइन माध्यम से करेक्शन कर पाएंगे। सबसे पहले आपको ये जो वेबसाइट आप देख पा रहे हैं aahar dot jharkhand dot G O V dot in, आपको इस वेबसाइट पे विजिट कर लेने होंगे। अगर आपको इस वेबसाइट पे आने में कोई भी प्रॉब्लम हो रही होगी तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं इस वेबसाइट का लिंक प्रोवाइड कर दे रहा हूं, ताकि आप लोग इजीली क्लिक करके आप इस वेबसाइट पे आ पाएंगे। आने के बाद दोस्तों आप लोगों को ये जो ऑप्शन दिख रहे होंगे ग्रीन कार्ड, इसके नीचे आपको दिख रहे होंगे ग्रीन कार्ड ऑनलाइन आवेदन, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों आप लोगों को ये जो ऑप्शन दिख रहे होंगे रेड कलर का कार्ड होल्डर लॉगिन, आपको इस पर ही क्लिक करना होगा। इसके बाद दोस्तों आप लोग दो प्रकार से लॉगिन कर पाएंगे। तो आपको ये जो सेकंड वाला ऑप्शन दिख रहा होगा यानी राइट साइड में, आपको इसी ऑप्शन से लॉगिन करना होगा। इसके बाद दोस्तों आप लोगों को सबसे पहले तो आपका ration card नंबर यहाँ पे फिलअप करना होगा। उसके बाद आपको कार्ड का टाइप आपको यहाँ पे चुनना होगा। आपका कार्ड का क्या टाइप है आप अपने कार्ड के अकॉर्डिंग आप उसको चुन सकते हैं। मान लीजिए आपका ration card है तो ration card green ration card है तो आप ग्रीन ration card में चुनेंगे। अगर आपका ration card P H A Y white है तो आपका इसको चुनेंगे। इसके बाद दोस्तों आपको पासवर्ड, आपका जो हेड ऑफ द फैमिली है, जी हाँ दोस्तों, जो आपका कार्ड धार कार्ड का जो मुखिया है, कार्ड धारक है, उसका आधार कार्ड आपको यहाँ पे फिलअप करने होंगे, जो कि दोस्तों बारह डिजिट का आपको यहाँ पे एज ए पासवर्ड यूज़ करना होगा। उसके बाद आपको ये जो दोस्तों आप लोगों को कैप्चा दिख रहे होंगे, captcha as it is fill up करके लॉगिन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप सक्सेसफुली लॉगिन कर लेते हैं, आपको लेफ्ट साइड में दिखेंगे change date of birth. जी हाँ दोस्तों, change d.o.b का ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, आपको इस पे ही क्लिक करना होगा। इसके बाद दोस्तों आप लोगों को स्टेप वन, यानी दोस्तों आप लोगों को स्टेप वन भरना होगा। स्टेप वन आप लोग किस प्रकार से वेरीफाई करेंगे दोस्तों, आपको इस पे आपका जो भी ration card होंगे, जितने भी फैमिली मेम्बर होंगे, आपको किसी भी एक फैमिली मेम्बर को चूज़ करना होगा। उसके बाद दोस्तों आप लोग जो भी फैमिली मेम्बर का आधार कार्ड नंबर आपको यहाँ पे फिलअप करके वेरीफाई करना होगा। अभी आपको दोस्तों जिस भी फैमिली मेम्बर का आपको यहाँ पे date of birth करेक्शन करना है, आप उसका date of birth यानी नाम आप वहाँ पे चूज़ कर लीजिएगा। उसके बाद आपको date of birth आपको यहाँ पे चूज़ करना होगा। सबसे पहले दोस्तों आप लोगों को date of birth पे क्लिक करना होगा। उसके बाद दोस्तों आपको सबसे पहले ईयर चुनना होगा। जी हाँ दोस्तों, आपको ईयर पहले चुनना होगा, उसके बाद दोस्तों आपको मंथ चुनना होगा, उसके बाद दोस्तों आपको डेट चुनना होगा। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को एक सेल्फ डिक्लेरेशन अपलोड करने की ज़रूरत होगी। आपको ये कहाँ मिलेगा दोस्तों, जैसे आप लोग इस पर ग्रीन कार्ड वाले ऑप्शन पे आएंगे, उसके बाद ये जो ऑप्शन है दोस्तों आप लोगों को डाउनलोड वाले ऑप्शन पे जाना होगा। इसके बाद दोस्तों आप लोगों को इस पर देख सकते हैं जो भी आप यहाँ पे वर्क करेंगे उसका अलग अलग से आप लोगों को यहाँ पे डिक्लेरेशन फॉर्म मिल जाएगा। तो इस पे भी आप लोगों को एक डिक्लेरेशन फॉर्म मिल जाएगा, self declaration for D O B change. आपको इसको ही डाउनलोड कर लेना होगा दोस्तों। आप लोग इसको कैसे भरेंगे, सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पे कार्ड धारक का नाम भरना होगा, उसके बाद ration card का संख्या आपको यहाँ पर भरना होगा, उसके बाद आपको यहाँ पे नाम भरना होगा, यानी जिसका भी आप यहाँ पे date of birth करेक्शन कर रहे हैं उनका नाम आपको यहाँ पे भरना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे जन्म तिथि आपको यहाँ पे लिखने होंगे, यानी दोस्तों पहले आप डेट लिखिए, उसके बाद स्लैश देके मंथ लिखिए, उसके बाद स्लैश देके फिर ईयर लिख दीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ स्थान पे आपको जो है आपका जो गांव का नाम है उसको यहाँ पे लिखना होगा। उसके बाद दिनांक आप जिस दिन को ऑनलाइन कर रहे होंगे उस दिन का आपको यहाँ पे डेट लिखने होंगे। उसके बाद हस्ताक्षर, जी हाँ दोस्तों कार्ड धारक का हस्ताक्षर आप यहाँ पे करा लीजिए। उसके बाद नाम आपको यहाँ पे कार्ड धारक का ही लिखाना होगा। तो यही प्रोसेस था दोस्तों, ईजिली आप इस पर अपलोड कर पाएंगे। इसके बाद दोस्तों आप लोगों को इसका जो जेपीजी फाइल में होना चाहिए 200 केबी के अंदर होना चाहिए। जैसे आप लोग इसको अपलोड कर देते हैं उसके बाद सेंड रिक्वेस्ट पे जैसे ही कर देते हैं दोस्तों, आप लोगों का जो है date of birth के लिए करेक्शन के लिए आपको यहाँ पे नोटिस चल जाएगा और फिर आपको जो भी एक्नॉलेजमेंट स्लिप मिलेगा दोस्तों इसको लेके आपको नज़दीकी आपका जो भी ब्लॉक पड़ता होगा उस पर ले जाइएगा। उसके बाद आपको आधार कार्ड भी लेके जाना होगा फोटोकॉपी करा के। उसके बाद उन लोगों को दे दीजिएगा, वो लोग एक से दो दिन में आपका जो ration card में date of birth का प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा दोस्तों। तो आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट जानकारी के साथ। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, दोस्तों को ज़रूर शेयर करें और चैनल पे न्यू होंगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।